हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हो आप सब? बढ़िया। बेटा पिछले क्लास में जो है हमने morphology इन flowering plant में आपको रूट को एक्सप्लेन किया था और जितनी भी एनसीईआरटी के पॉइंट्स थी ए टू जेड हमने आपको क्रिस्टल क्लियर किया था, समझाया था, एग्जांपल्स को भी याद कराए थे, है ना। तो एक बार क्या करते हैं, पहले तो दो तीन मिनट में शॉर्ट में रिवीजन कर लेते हैं पिछले क्लास को, उसके बाद आज जो है बेटा हम स्टेम एंड लीफ को कोशिश करेंगे कंप्लीट करने का, है ना। चलो तो लेट्स बिगिन, पहले चलते हैं, स्टार्ट करते हैं रिवीजन को। सबसे पहले तो बेटा मैंने ये बताया था कि morphology का क्या मतलब होता है। morphology का मतलब होता है study of external structure. Morphology basically दो टर्म से मिलकर बना हुआ है, मोर्फो एंड लॉजी। मोर्फो का मतलब होता है एक्सटर्नल और लॉजी का मतलब होता है स्टडी। जब कहीं भी अगर लॉजी वर्ड लास्ट में लगा हुआ है तो उसका मतलब स्टडी होता है, जैसे zoology study of animal, biology study of life form, है ना। तो psychology study of you know, तो जहां भी लॉजी वर्ड लास्ट में अगर लगता है तो उसका मतलब क्या है कि स्टडी, और मोर्फो मतलब एक्सटर्नल स्ट्रक्चर, यानी कि morphology साइंस की या बायो की वो ब्रांच है जिसमें हम एक्सटर्नल स्ट्रक्चर के बारे में बेटा स्टडी करते हैं। इसके बाद हमने बताया था कि जो morphology में हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे एंजियोस्पर्म प्लांट के सारे पार्ट्स को, यानी कि हमने क्या बताया था बेटा, हमने बताया था कि पूरे प्लांट जो भी हमारे इस धरती पे पौधे पाए जाते हैं, इसको प्लांट को मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया था, पहला cryptogams and second phanerogams. Cryptogams वो प्लांट होते हैं जिनमें फ्लावर नहीं होते, फेनेरोगेम्स वो प्लांट होते हैं जिसमें फ्लावर प्रेजेंट होता है, राइट। क्रिप्टोगैम्स में बेटा हमने ये बताया था कि जिसमें केवल रूट हो, स्टेम हो, लीव्स हो, वो भी रूट लाइक हो सकता है, मतलब पूरी तरह डेवलप ये भी पार्ट्स नहीं होता, रूट स्टेम एंड लीव्स हो तो हम बोलेंगे क्रिप्टोगैम्स, और रूट स्टेम लीव्स के अलावा अगर फ्लावर भी प्रेजेंट है तो फेनेरोगेम्स। तो पूरे प्लांट को बेटा दो पार्ट में डिवाइड किया, क्रिप्टोगैम्स एंड फेनेरोगेम्स। क्रिप्टोगैम्स में आता है थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा एंड टेरिडोफाइटा का मेंबर्स, यानी कि एल्गी और लिवरवॉर्ट, मॉस, ये सब जो है इस पे पाए जाते हैं। अगर हम बात करें बेटा फेनेरोगेम्स का, तो फेनेरोगेम्स में flowering प्लांट में जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म आती है। जिम्नोस्पर्म में हमने क्या बताया था कि जिसमें सीड जो है नेकेड हो, स्पर्म वर्ड जहां भी बॉटनी में है तो उसका मतलब होता है सीड, जिम्नोस्पर्म मतलब नेकेड सीड, यानी कि सिर्फ उसमें सीड हो, फ्रूट के अंदर में सीड इंक्लोज्ड ना हो, है ना। तो ऐसे प्लांट को हम जिम्नोस्पर्म प्लांट बोलते हैं, जैसे साइकस, पाइनस वगैरह। और एंजियोस्पर्म का मतलब होता है बेटा कि प्रॉपर सारे पार्ट्स वेल डेवलप हो चुके हैं, उसमें रूट भी है, स्टेम भी है, लीव्स भी है, फ्लावर्स भी है, फ्रूट भी है, सीड भी है, और जो सीड है वो फ्रूट्स के अंदर में है, सीड इंक्लोज द फ्रूट्स, क्योंकि आपको पता है कि ओवरी जो होता है फ्लावर का वही फ्रूट में कन्वर्ट होता है और उसके अंदर पाए जाने वाला ओव्यूल ही सीड में कन्वर्ट होता है। तो basically morphology in flowering plant में बेटा हम एंजियोस्पर्म प्लांट को पढ़ेंगे, क्योंकि अगर हम एंजियोस्पर्म को अच्छे से पढ़ते हैं तो प्लांट्स के ऑलमोस्ट जितने भी पार्ट जो हमें अपने नेकेड आई से व्यू होता है, जो आंखों से दिखता है, उसके बारे में हम पढ़ लेंगे।
इसके बाद हमने आपको रूट को जो है एक्सप्लेन किया था, और रूट में हमने क्या बताया था प्यारे बच्चा पार्टी, हमने बताया था कि रूट क्या है, प्लांट का अंडरग्राउंड पोर्शन है। अंडरग्राउंड पोर्शन कहने का मतलब जो जमीन से नीचे रहता है वो वाला भाग अंडरग्राउंड पोर्शन है, और ये इसका मेन फंक्शन होता है absorption of water and mineral from the soil. इसके साथ ही ये जो है एंकरेज भी प्रोवाइड करता है, यानी कि प्लांट्स के पार्ट को सपोर्ट भी प्रोवाइड करता है। क्लियर है बेटा? अब अगर हम बात करें रूट में, तो रूट में हमने क्या बताया था कि रूट में हमने बताया था types of root. Types of root में हमने क्या बताया था कि बेटा तीन तरह के रूट देखने को मिलता है अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी। पहली क्या है, फाइब्रस रूट, फिर टैप रूट और एडवेंटिशियस रूट। तो अगर हम बात करें सबसे पहले टैप रूट को ही ले लो, तो टैप रूट की अगर बात करें तो हमने ये बताया था बेटा कि जब कभी भी हम सीड को लगाते हैं, सीड को मिट्टी में डालते हैं, है ना, तो सीड जब जर्मिनेट करती है तो उसमें दो पार्ट्स होता है, एक होती है रेडिकल्स, एक होता है प्लूम्यूल। लिसन, इस बात को ध्यान से सुनो, मैं क्या बोल रहा हूं बेटा, जब कभी भी सीड को हम मिट्टी में लगाते हैं, जर्मिनेट करवाते हैं, तो सीड में दो पार्ट्स होता है, नीचे में होता है रेडिकल, ऊपर में होता है प्लूम्यूल। रेडिकल जो है बेटा वो रूट को बनाता है और प्लूम्यूल जो है बेटा वो सूट को बनाता है। Radicle form root and plumule form shoot, है ना। ये चीजें ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं पिछले क्लास में। अब अगर direct elongation of radicle, radicle direct elongate करके प्राइमरी रूट बना ले, फिर प्राइमरी रूट से जो है कुछ और लेटरल रूट निकल जाए, है ना। Direct elongation of radicles leads to the formation of primary root and primary root form lateral root, right. Primary root form secondary root, tertiary root, इस सबको हम लेटरल रूट बोलते हैं। तो उससे अलग अलग ब्रांचेज निकल जाए रूट से, है ना, लेटरल रूट फॉर्म हो जाए, तो इस टाइप के रूट सिस्टम को टैप रूट सिस्टम बोलते हैं। और ये डाइकोट प्लांट की कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर होती है, जितने भी डाइकोट प्लांट है उसमें टैप रूट सिस्टम देखने को मिलता है। मेरे प्यारे बच्चों, दूसरा हमने ये बताया था कि किसी किसी प्लांट में क्या होता है कि प्राइमरी रूट जो है शॉर्ट लिव्ड होता है। शॉर्ट लिव्ड करने का मतलब कुछ ही समय तक रहता है, उसके बाद वो रिप्लेस हो जाता है लॉट्स ऑफ न्यूमरस रूट से जो अराइज होते हैं from the base of the stem. Stem के बेस से बहुत सारे रूट जो है अराइज होते हैं और वो एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर मिनरल का काम करेगा, जैसे कि मोनोकॉट प्लांट में। इस तरह के रूट को हम फाइब्रस रूट बोलते हैं। तो पहला तो बेटा टाइप हो गया टैप रूट। टैप रूट में क्या बताया, direct elongation of radicle lead to the formation of primary root, primary root से सेकेंडरी रूट बना, सेकेंडरी रूट से टर्शियरी रूट बना, इस पूरे सिस्टम को टैप रूट सिस्टम बोलते हैं। डाइकोट प्लांट में देखने को मिलता है। दूसरा बेटा हमने बताया फाइब्रस रूट। फाइब्रस रूट में क्या बताया, प्राइमरी रूट जो है शॉर्ट लिव्ड होता है और वो रिप्लेस होता है लॉट्स ऑफ न्यूमरस रूट से जो अराइज होता है from the base of the stem, stem के बेस से, और इसको हम क्या बोलते हैं, फाइब्रस रूट, जो किसमें पाया जाता है, मोनोकॉट प्लांट में पाया जाता है। जैसे धान का पौधा हो गया, गेहूं के पौधे हो गए, है ना, वीट प्लांट, राइस प्लांट, कोई भी पैडी प्लांट है सीरियल से, उसमें जनरली मोनोकॉटिलेडन होता है, सेकेंडरी ग्रोथ होती नहीं है, उसमें फाइब्रस रूट देखने को मिलता है। तीसरा एक रूट का टाइप है बेटा एडवेंटिशियस रूट। एडवेंटिशियस रूट क्या होता है कि हमने जैसा कि अभी तुरंत बताया कि सीड में जब जर्मिनेट होती है तो नीचे होता है रेडिकल, ऊपर होता है प्लूम्यूल्स। प्लूम्यूल्स बनाता है सूट और रेडिकल बनाता है रूट। तो कभी-कभी क्या होता है बेटा कि अगर रूट अराइज कर जाए parts of the plant other than radicle, radicle को छोड़ के कहीं और से अगर रूट अराइज कर रहा है मेरे प्यारे क्यूट से बच्चा पार्टी, तो उसको हम एडवेंटिशियस रूट बोलते हैं। Root arises from the parts of the plant other than radicle are called adventitious root. Hopefully ये आपको क्रिस्टल क्लियर होगा, है ना, टाइप्स ऑफ रूट। उसके बाद बेटा हमने क्या बताया था, रीजन ऑफ रूट के बारे में बताया था कि रूट में क्या-क्या, अ, जोन पाए जाते हैं, जिसमें हमने सबसे पहले बताया था सबसे नीचे वाला जो जोन था वो कौन था, जोन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी, यानी कि सबसे जो लोअर पोर्शन में टिप ऑफ द रूट में जो जोन प्रेजेंट है उसको हम जोन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी बोलते हैं। उसमें जो सेल होते हैं वो मेरिस्टेमेटिक सेल होते हैं। मेरिस्टेमेटिक सेल यानी कि वो सेल जिसमें डिवीजन की एबिलिटी हो, डिवाइड करने का क्षमता प्रेजेंट हो, है ना, पोटेंशियल हो, तो वो cell continuous state of division में रहता है, लगातार डिवाइड करते रहता है और लेंथ को बढ़ाते रहता है। किसके लेंथ को, रूट के लेंथ को बढ़ाते रहता है ना, उसको शूट एपिकल मेरिस्टेम भी बोलते हैं। तो क्यूट से बच्चा पार्टी, अगर हम जोन ऑफ रूट की बात करें तो सबसे नीचे क्या है, जोन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी, जिसमें मेरिस्टेमेटिक सेल होता है और वो जो है लगातार डिवाइड कर करके प्लांट के रूट के लेंथ को बढ़ाते चला जाता है। उसके बाद मेरिस्टेमेटिक जोन से जो सेल बनते हैं वो बाद में अपने डिवीजन की एबिलिटी को लॉस्ट कर देते हैं और वो जो है स्पेशलाइज हो जाते हैं किसी पार्टिकुलर फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए, जिसको परमानेंट सेल भी बोलते हैं। जस्ट मेरिस्टेमेटिक सेल यानी कि मेरिस्टेमेटिक जोन के जस्ट ऊपर वाला जो जोन है बेटा वो है जोन ऑफ इलोंगेशन, जो बेसिकली इलोंगेटेड सेल उसमें पाया जाता है। उसके बाद जोन ऑफ मैचुरेशन है ना, जोन ऑफ इलोंगेशन के बाद क्या पाया जाता है क्यूट सा बच्चा party, zone of maturation. Zone of maturation में सेल पूरी तरह मैच्योर होता है, है ना, और उसमें रूट हेयर मैच्योर है तो ऑब्वियस सी बात है दाढ़ी वाड़ी निकल जाएगा, उसमें जो है रूट हेयर निकल जाती है और वो absorption of water and mineral का काम मेनली करता है सरफेस एरिया को बढ़ा के। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, रूट हेयर कहाँ पे प्रेजेंट होता है, जोन ऑफ मैच्योरेशन में। तो रूट के तीन जोन में मैंने डिवाइड किया, meristematic zone, zone of elongation, zone of maturation. अब अगर हम बात करें बेटा मेरिस्टेमेटिक जोन की एक और खास बात की, तो मेरिस्टेमेटिक जोन जो है क्योंकि सबसे नीचे वाला है और बेनीथ द सॉइल पेनिट्रेट करके जा रहा है, तो इसको प्रोटेक्ट करना भी बहुत जरूरी है। तो नेचर ने क्या किया है बेटा, भगवान ने क्या किया है, उसको एक कैप से कवर कर दिया है ना। तो थिम्बल लाइक स्ट्रक्चर जो कि कवर करता है किसको, जोन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी को, उसको हम बोलते हैं बेटा root cap. Root cap basically cover करता है अपेक्स ऑफ द रूट को, जहां पे मेरिस्टेमेटिक जोन प्रेजेंट है। क्लियर है इतनी बातें? तो आपको रीजन ऑफ रूट में चार चीजें ध्यान रखनी है, zone of maturation, zone of elongation, meristematic activity और root cap. Zone of maturation में बेटा क्या होती है, रूट हेयर, और रूट हेयर आपको पता है यूनिसेलुलर होता है, एक ही सेल का बना होता है। उसके बाद हम बेटा बात किए थे modification of root. Modification of root में बताया था कि बेटा रूट का जो काम है वो काम क्या है, पहला स्टोरेज ऑफ फूड भी करना, लेकिन जो मेन काम है रूट का वो क्या है, मेन काम है absorption of water mineral from the soil या फिर सपोर्ट। लेकिन वो जो है Absorption of water and mineral को अलावा कुछ और फंक्शन परफॉर्म करने लगे। अगर मान लो कि, अ, फूड को स्टोर करने का काम करने लगे तो हम क्या बोलते हैं कि रूट जो है मॉडिफाई कर गया। तो मॉडिफिकेशन ऑफ रूट में अगर हम बात करें तो एक हमने क्या बताया अभी तुरंत, स्टोरेज ऑफ फूड का काम करने लगता है रूट। जैसे tap root of carrot, turnip and radish, adventitious root of sweet potato and asparagus. अगर हम बात करें टैप रूट ऑफ कैरोट का, तो कैरोट की जो शेप होती है बेटा कॉनिकल शेप होता है, है ना, टर्निप नेपिफॉर्म शेप होता है और रेडिश फ्यूजिफॉर्म शेप होता है। तो tap root of carrot, turnip, radish, ये तीनों रूट है बेटा। गाजर रूट है, है ना, टर्निप रूट है, रेडिश यानी कि मूली रूट है। Okay, adventitious root of sweet potato, sweet potato को कोई खास शेप नहीं होता बट उसको हम ट्यूबरस शेप का नाम देते हैं, नो शेप या ट्यूबरस शेप। और एस्पेरेगस भी फूड को स्टोर करने का काम करता है, सब अंडरग्राउंड स्टेम है, अंडरग्राउंड रूट है। ओके बेटा पार्टी, अब चलो अगला। तो एक तो हो गया स्टोरेज ऑफ फूड। अब दूसरी जो होती है रूट की फंक्शन होती है वो होती है कि मॉडिफाई करके खुद को ये रेस्पिरेशन का भी काम करने लगता है। कुछ जो प्लांट हैं जो स्वैम्पी एरिया में ग्रो करते हैं, स्वैम्पी एरिया मतलब दलदली क्षेत्र में बेटा, वहां पे ऑक्सीजन की कमी होती है, रूट में वाटर होने की वजह से, इवैक्यूएटेड होने की वजह से ऑक्सीजन प्रॉपर नहीं मिल पाता, तो उसमें रूट जो है पहले लेटरल ग्रो करता है, फिर वर्टिकली अपवर्ड हो जाता है और उसमें एक स्पेशल टाइप का छोटे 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 से बहुत सारे पोर्स आ जाते हैं जिसको हम न्यूमेटोफोर बोलते हैं, है ना। तो कुछ ऐसे प्लांट जो कि स्वैम्पी एरिया यानी कि दलदली क्षेत्र में ग्रो करते हैं, उसमें एक स्पेशल टाइप का रूट देखने को मिलता है मेरे क्यूट से बच्चा पार्टी, न्यूमेटोफोर, जो क्या करता है, रेस्पिरेशन में मदद करता है। और ऐसे प्लांट को क्या बोलते हैं, राइजोफोरा। एक एग्जांपल है इसका राइजोफोरा। तो राइजोफोरा वो प्लांट है जो स्वैम्पी एरिया में पाया जाता है, इसमें एक स्पेशल टाइप का रूट होता है न्यूमेटोफोर्स, जो रेस्पिरेशन में मदद करता है। तो रूट की मॉडिफिकेशन देखा हमने, स्टोरेज ऑफ फूड और रेस्पिरेशन। उसी तरीके से रूट का बेटा एक और मॉडिफिकेशन है, वो है क्या कि किसी किसी प्लांट में रूट सपोर्ट का भी काम करता है एडिशनली। जैसे prop root of banyan tree, banyan का पौधा जो होता है बेटा उसके ब्रांचेस से, हैवी हैवी ब्रांचेस से बहुत सारे रूट ऐसे निकल जाते हैं और निकल के उसको सपोर्ट, ब्रांचेस को सपोर्ट देने का काम करते हैं। तो prop root of banyan tree. दूसरी stilt root of maize and sugar cane, मक्का का जो पौधा होता है बेटा, शुगर केन के जो पौधे होते हैं उसके बेस ऑफ द स्टेम से बहुत सारे रूट निकलते हैं जो उसको सपोर्ट का काम करता है और इसको हम स्टिल्ट रूट बोलते हैं। तो फिर से मैं रिपीट कर देता हूं मॉडिफिकेशन ऑफ रूट में। पहला क्या बताया, स्टोरेज ऑफ फूड, जिसमें हमने क्या बताया, tap root of carrot, turnip and radish, adventitious root of sweet potato and asparagus. दूसरा हमने क्या बताया बेटा, रेस्पिरेशन के लिए जो पाया जाता है राइजोफोरा प्लांट के अंदर, स्वैम्प एरिया में ग्रो करता है, इसमें जो स्पेशल टाइप का रूट होता है जो रेस्पिरेशन करता है, उस रूट का क्या नाम है, निमेटोफोर। अगर हम तीसरी बात करें मेरे क्यूट से बच्चा पार्टी, तो है सपोर्ट का, prop root of banyan tree, stilt root of maize and sugar cane, ये सपोर्ट का काम करता है। ओके, तो होपफुली बेटा ये पूरी मैंने जितनी भी टॉपिक आपको कराई थी पिछले क्लास में उसको मैंने रिकैप कर दिया। आज जो है हम पढ़ने वाले हैं क्या, आज जो हम पढ़ने वाले हैं क्यूट से बच्चा पार्टी स्टेम के बारे में। ओके, तो स्टेम को स्टार्ट करते हैं। एक सेकेंड बेटा, ठीक, तो स्टेम को स्टार्ट करते हैं ना। देखो बच्चा पार्टी ध्यान दो, अगर हम बात करें क्यूट से बच्चा पार्टी, देखो मान लो ये एक प्लांट है, उस प्लांट की ये स्टेम है, है ना, यहाँ पे रूट है, ओके, प्लांट है, स्टेम। अब स्टेम में क्या होता है बच्चा पार्टी कि हर जगह पे थोड़े थोड़े गैप में यहाँ पे नोड प्रेजेंट होते हैं। क्या प्रेजेंट होते हैं? नोड। ये स्टेम है बेटा, इसमें प्रेजेंट होता है नोड, और इसी नोड से आगे जो है निकलता है लीफ, ठीक है, नोड है ना, लीफ, ठीक है। तो बेटा देखो ध्यान दो, ये स्टेम है किसी प्लांट का, और इसमें क्या होता है बेटा कि हर जगह पे क्या प्रेजेंट होता है? नोड प्रेजेंट होता है, नोड, नोड। दो नोड के बीच के स्पेस को हम बोलते हैं बेटा इंटरनोड। इंटर माने टू डिफरेंट है ना, तो दो नोड के बीच के स्पेस को हम क्या बोलते हैं? इंटरनोड। ये क्या है बेटा? इंटरनोड। तो जब आप ध्यान से प्लांट के स्टेम को देखोगे तो उसमें हर जगह पे नोड दिखाई देगा और इंटरनोड दिखाई देगा। दो नोड के बीच के स्पेस को हम इंटरनोड बोलते हैं, है ना। तो presence of node and internode जो होता है बेटा किसी भी स्टेम की कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर है। मतलब अगर वो स्टेम होगा तो नोड और इंटरनोड होगा ही होगा, ये हंड्रेड परसेंट कंफर्म है। मेरी बात क्लियर है? जैसे रूट में रूट हेयर था, उसी तरीके से मेरे प्यारे बच्चा party presence of node and internode are characteristics feature of stem. Node और इंटरनोड का प्रेजेंस होना स्टेम की बेटा कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर है, कैरेक्टरिस्टिक्स प्रॉपर्टी है। क्लियर है? तो अगर कहीं भी आपको नो पता करना है कि स्टेम है कि रूट है तो कैसे पता करोगे? तो चेक करो कि उसमें नोड और इंटरनोड है कि नहीं। अगर नोड और इंटरनोड प्रेजेंट है, नोड है, तो बेटा वो स्टेम होगा, अगर नोड नहीं है तो स्टेम नहीं होगा। होपफुली आपको ये बातें क्लियर होगी। अब बेटा आगे देखो, ये बातें हम समझ गए कि नोड और इंटरनोड किसी भी स्टेम की क्या होती है, कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर होती है। नोड से निकलता है लीफ, नोड से क्या निकलता है? लीफ। नोड से नोड जो है वो लीफ बनाती है, है ना। और इसी लीफ को अगर हम ध्यान से देखें बच्चा पार्टी, तो ये जो लीफ है उसकी जो ये पेटियोल है, ये लीफ और ये स्टेम के बीच की जो यहाँ स्पेस देख रहे हो, एंगल देख रहे हो, है ना, इसको हम बोलते हैं एक्सिल। क्या बोलते हैं? एक्सिल। और यहीं पे बेटा प्रेजेंट होता है एक्सिलरी बर्ड। क्या प्रेजेंट होता है? एक्सिलरी बर्ड, जो आगे चल के थॉर्न बनाता है, है ना, कांटे बनाती है, टेंडिल बनाता है, ब्रांचेज फॉर्म करते हैं लेटरली, है ना। तो ये काम है एक्सिलरी बर्ड का। यहाँ पे प्रेजेंट होता है एक बर्ड जिसको हम बोलते हैं एक्सिलरी बर्ड। एक्सिलरी बर्ड नाम क्यों पड़ा? क्योंकि एक्सिल में है। एक्सिल में किसका है? लीफ और स्टेम के बीच में जो एंगल बनता है उसको हम एक्सिल बोलते हैं, और वहां पे प्रेजेंट होता है एक बर्ड जिसको हम बोलते हैं एक्सिलरी बर्ड। बताओ इतनी बातें क्लियर है? अब चलो आगे, बच्चा पार्टी ध्यान दो। तो हमने क्या देखा? हमने ये देखा कि स्टेम जो होता है बेटा वो एबव द पार्ट है प्लांट का, जो जमीन से ऊपर है। अब अगर हम और बात करें तो स्टेम, स्टेम के बारे में, तो स्टेम में क्या खास बात है कि इसमें बेटा नोड और इंटरनोड प्रेजेंट होता है। तो presence of node and internode is characteristics feature of stem. उसके बाद अगर हम और बात करें बेटा तो स्टेम क्या है? तो स्टेम बियर करता है। क्या बियर करता है? ब्रांचेज को, लीफ को, फ्रूट्स को, फ्लावर्स को, ये सभी जो भी प्लांट्स के वेजिटेटिव पार्ट्स हैं सबको क्या करता है? होल्ड करता है, बियर करता है। तो स्टेम की तो एक फंक्शन भी हो गई क्या कि it hold bear the branches, stems, leaves, hold the branches, है ना, और लीफ, फ्रूट्स, फ्लावर्स ईटीसी, है ना। तो ये आपको माइंड में रखना है। उसके बाद अगर हम और बात करें बेटा स्टेम की खास बात की, तो उसकी खास बात क्या है? तो देखो ध्यान दो बच्चा पार्टी, कभी-कभी क्या होता है कि स्टेम जो है खुद को मॉडिफाई कर लेता है और मॉडिफाई करके मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम, स्टेम जो है खुद को मॉडिफाई कर लेता है और मॉडिफाई करके बेटा अलग अलग फंक्शन को परफॉर्म करता है। जैसे रूट कर रहा था, मॉडिफाई करके रेस्पिरेशन का काम करने लग रहा था राइजोफोरा में, है ना, और, अ, सपोर्ट की काम करने लग रही थी, स्टोरेज ऑफ फूड का काम करने लगा था। उससे से स्टेम भी है खुद को मॉडिफाई करके और कुछ अलग तरह का फंक्शन परफॉर्म करने लगता है। स्टेम की जो मेन फंक्शन है वो क्या है? होल्ड करना, बियर करना ब्रांचेज को, लीव्स को, है ना, फ्लावर्स को, फ्रूट्स को। साथ ही साथ जो है वो जाइलम और फ्लोएम के मदद से वाटर मिनरल के कंडक्शन में भी मदद करता है। बट कभी-कभी क्या होती है कि स्टेम जो है खुद को मॉडिफाई कर लेता है बेटा, मॉडिफाई करके अलग फंक्शन परफॉर्म करता है जो उसके नॉर्मल फंक्शन नहीं है, मेन फंक्शन नहीं है। अब ध्यान दो बच्चा पार्टी, अगर हम मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम, यानी कि कभी अगर स्टेम खुद को मॉडिफाई कर ले, मॉडिफाई करके डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म करे जो उसके मेन फंक्शन नहीं है, तो हम क्या बोलेंगे? मॉडिफिकेशन हो गई। किसकी मॉडिफिकेशन हो गई? स्टेम की। स्टेम की अगर मॉडिफिकेशन में बात करें बेटा, तो हम पूरे स्टेम को हम तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं।
एक तो अंडरग्राउंड स्टेम, यानी कि स्टेम का वो पोर्शन जो ग्राउंड के नीचे होता है। बेटा किसी किसी प्लांट में ना, खास करके आप जैसे आलू का जो खेती होती है पोटैटो में, क्या देखते हो कि उसकी जो स्टेम है वो जमीन के नीचे होती है, लीफ जो है जमीन के ऊपर होता है ना। जनरली तो एरियल है, हवा में ही रहती है स्टेम, लेकिन किसी किसी प्लांट में क्या होती है कि स्टेम पूरी तरह से ग्राउंड के नीचे होता है और लीफ ऊपर में रहता है। क्लियर है मेरी बात? तो उस कैटेगरी में अगर हम डिवाइड करना चाहें तो स्टेम को तीन पार्ट में हम डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट जो है बेटा वो है अंडरग्राउंड स्टेम। फर्स्ट क्या है? अंडरग्राउंड स्टेम। अगर हम सेकेंड बात करें बेटा तो सेकेंड है sub aerial stem, sub aerial stem. और अगर हम थर्ड बात करें प्यारे बच्चा पार्टी तो एरियल स्टेम, एरियल स्टेम। ओके, तो क्यूट से बच्चा पार्टी मैंने स्टेम को तीन जोन में डिवाइड कर दिया, underground stem, sub aerial stem और एरियल स्टेम। अब हम सबसे पहले बात करते हैं बेटा अंडरग्राउंड स्टेम का। तो जो अंडरग्राउंड स्टेम होता है, अंडरग्राउंड स्टेम होता है मेरे प्यारे बच्चा पार्टी, वो अंडरग्राउंड स्टेम यानी कि स्टेम का वो पोर्शन जो ग्राउंड के नीचे है, जमीन के नीचे है ना, जमीन के नीचे, और ऊपर में से लीफ निकल जाता है। तो ये हो गई अंडरग्राउंड स्टेम। ओके, तो ध्यान दो, जो अंडरग्राउंड स्टेम होता है बेटा, मतलब ग्राउंड के नीचे जो होता है, जैसे अंडरग्राउंड रूट था, तो अंडरग्राउंड स्टेम जो होता है बेटा उसका मेन फंक्शन होता है स्टोरेज ऑफ फूड। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है ना, स्टोरेज ऑफ फूड। तो बेटा अगर स्टेम जमीन के नीचे है, अगर तना जमीन के नीचे है, अगर स्टेम जमीन के नीचे है, है ना, सॉइल के नीचे है, तो उसमें जो है ना फूड एक्युमुलेट हो जाती है, फूड एक्युमुलेशन से सोलन हो जाएगा थोड़ा, और स्टोरेज ऑफ फूड का वो काम करता है। तो अंडरग्राउंड स्टेम जो है बेटा उसकी मेन काम क्या है? स्टोरेज ऑफ फूड, फूड को स्टोर करना। ठीक है, अब अगर हम बात करें बेटा अंडरग्राउंड स्टेम में एग्जांपल्स की, कि सर कुछ आप एग्जांपल बता दो जिसमें जो है स्टोरेज ऑफ फूड होता है। तो कुछ अगर एग्जांपल्स की हम बात करें प्यारे बच्चा पार्टी, एग्जांपल्स किसके? अंडरग्राउंड स्टेम के, जो फूड को स्टोर करने का काम करता है। तो अगर हम एग्जांपल की बात करें तो जैसे पोटैटो है ना, फिर अगर हम और एग्जांपल्स की बात करें बेटा तो जैसे जिंजर है ना, पोटैटो, जिंजर, टर्मेरिक, टर्मेरिक माने हल्दी, अदरक, आलू है ना, पोटैटो, जिंजर, टर्मेरिक, जमीनकंद, पोटैटो, जिंजर, टर्मेरिक, जमीनकंद, कोलोकेसिया है ना, कोलेकेसिया।
तो पोटैटो, जिंजर, टर्मेरिक, जमीनकन, कोलोकेसिया, ये पाँच एग्जांपल्स बेटा आपको एनसीईआरटी में भी गिवन है जो स्टोरेज ऑफ फूड का काम करता है। तो storage of food, underground stem जो स्टोरेज ऑफ फूड का काम करता है, उसमें हमने क्या क्या बताया? Potato, ginger, turmeric, Jamaican colocasia. Potato, ginger, turmeric, Jamaican colocasia. Potato, ginger, turmeric, Jamaican colocasia, ये आपको माइंड में रखना है। प्यारे बच्चा पार्टी, यहाँ पे ना हम अगर शेप की बात कर ले थोड़ा सा कि शेप क्या क्या होता है, तो देखो जो पोटैटो की शेप होता है बेटा, यहीं पे मैं लिख देता हूं, पोटैटो का जो शेप होता है होता है ट्यूबरस शेप, है ना, ट्यूबर, ट्यूबर, है, ट्यूबर लाइक शेप होता है। पोटैटो कैसा होता है, आप घर में आलू को देखते हो, है ना, तो उस शेप को हम बोलते हैं ट्यूबर शेप। तो पोटैटो की जो शेप होती है कैसा होती है, ट्यूबरस होती है, है ना। अब देखो जिंजर और टर्मेरिक, अगर हम इसकी बात करें बेटा, जिंजर और टर्मेरिक की अगर बात करें, जिंजर और टर्मेरिक, है ना, अदरक और हल्दी की अगर बात करें बेटा, तो इसकी जो शेप होती है होती है राइजोम शेप, राइजोम। और जमीनकन एंड कोलोकेसिया, अगर इन दोनों की बात करें बेटा, तो इसकी जो शेप होती है होती है कॉर्म शेप, कॉर्म शेप, ठीक है। तो पोटैटो ट्यूबर शेप, जिंजर और turmeric rhizome shape and Jamaican and colocasia corm shape. तो ये आपको ध्यान में रखना है बेटा शेप को। क्या ध्यान में रखनी है कि पोटैटो का शेप कैसा होता है, ट्यूबरस होता है। जिंजर और टर्मेरिक की शेप कैसी होती है, राइजोम शेप होता है, है ना। जमीनकन और कोलोकेसिया का कैसा होता है शेप बेटा, कॉम शेप होता है। जमीनकन और कोलोकेसिया का कैसा होता है शेप, कॉम शेप होता है। कभी कभी ना पूछ देता है, जैसे हमने रूट में भी बताया था रेडिश का शेप कैसा था, कॉनिकल, है ना। अगर हम बात करें, सॉरी, कैरोट का शेप कैसा था, कॉनिकल। अगर हम रेडिश की बात करें तो कैसा था, फ्यूजीफॉर्म था ना। तो इसी तरीके से प्यारे बच्चा पार्टी, यहाँ पे पोटैटो की शेप कैसा होती है, ट्यूबर्स, और जिंजर और टर्मेरिक के कैसा होती है, राइजोम। जमीनकन और कोलोकेसिया का कैसा होता है, कॉम शेप होता है। तो शेप कभी कभी आपसे पूछता है, आपको माइंड में रखना है। तो हमने बेटा स्टेम को तीन पार्ट में डिवाइड किया, underground stem, sub aerial stem और एरियल स्टेम। अंडरग्राउंड स्टेम में क्या बताया कि ए स्टेम का वो पोर्शन है जो जनरली फूड स्टोरेज का काम करता है, जैसे potato, ginger, turmeric, Jamaican colocasia. Potato की शेप ट्यूबरस शेप, जिंजर और टर्मेरिक का शेप राइजोम शेप, जमीनकन कोलोकेसिया का शेप कॉम शेप, है ना। रेडिश और आपको कैरोट, रेडिश, टर्निप, इसकी भी शेप हमने ऑलरेडी बता रखी है रूट में, है ना, तो आपको याद रखना है। कैरोट का शेप कैसा था, कॉनिकल शेप था। रेडिश का कैसा था, फ्यूजीफॉर्म था। टर्निप का कैसा था, नेपीफॉर्म था, है ना। अब स्वीट पोटैटो का नो शेप था या ट्यूबरस शेप था। तो ये सब भी माइंड में रखना है। यहाँ स्टेम की बात हो रही है, स्टेम में पोटैटो, देखो स्वीट पोटैटो रूट है बेटा, स्वीट पोटैटो रूट है, लेकिन पोटैटो क्या है, स्टेम है। स्टेम में बात करें तो पोटैटो का शेप होता है ट्यूबर शेप, जिंजर और टर्मेरिक का राइजोम शेप, जमीनकन कोलोकेसिया का कॉम शेप। होपफुली हमें लगता है कि याद आपको हो गया होगा।
है ना। चल अब आगे चलते हैं बच्चा पार्टी। अब हम देखेंगे अंडरग्राउंड स्टेम के बाद सब एरियल स्टेम की मॉडिफिकेशन। अगर हम सब एरियल स्टेम की बात करें प्यारा बच्चा पार्टी, तो सब एरियल स्टेम में जो मॉडिफिकेशन है उसमें हमें क्या-क्या पढ़नी है, तो ध्यान दो। सब एरियल में हमको पढ़ना है रनर के बारे में, runner, stolon, stolon, offset, sucker, suckers, runner, stolon, offset और सकर, इन चारों के बारे में बेटा हम सब एरियल मॉडिफिकेशन में बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे रनर्स का, फिर बात करेंगे स्टोलन का, फिर बात करेंगे ऑफसेट का और फिर बात करेंगे सकर्स का। ठीक है, तो क्या होती है रनर्स, क्या होता है स्टोलन, क्या होता है ऑफसेट और क्या होता है सकर। तो ये बेटा specially sub aerial stem. Sub aerial stem क्या होता है? जो स्टेम पूरी तरह हवा में नहीं है। फिर से सुनो, स्टेम को तीन पार्ट में डिवाइड किया, अंडरग्राउंड जो जमीन के नीचे है, सब एरियल मतलब, अ, जो जमीन से तो ऊपर है, ऊपर वाला पोर्शन, लेकिन पूरा हाइट नहीं है, थोड़ा सा जमीन से हल्का सा ऊपर है ना, 10-20 इंटरनोड तक बोल सकते हो। तो थोड़ी सी जमीन से ऊपर वाला जो पोर्शन होता है उसको हम बोलते हैं सब एरियल स्टेम। और जो पूरी ऊपर ऊपर जो ब्रांचेज जिसमें, अ, अ, ढेर सारे ब्रांचेज निकले रहते हैं, फिर ये निकले रहते हैं, तो उसको जो है हम क्या बोलते हैं, एरियल मॉडिफिकेशन। तो हम पूरे प्लांट को तीन पोर्शन में डिवाइड कर सकते हैं स्टेम को, underground stem, sub aerial stem और एरियल स्टेम। तो सब एरियल स्टेम में आपको जो है लोअर प्लांट होगा, मतलब बहुत इसकी हाइट नहीं होगी। अगर हम बात करें इसमें क्या क्या पढ़ना है, हमको रनर पढ़ना है, स्टोलन पढ़ना है, ऑफसेट पढ़ना है, सकर पढ़ना है। जैसे ग्रास, ग्रास में आप देखते हो पूरा हवा में एकदम बहुत विशाल विशाल पेड़ है, ऐसा तो नहीं होता ना, जमीन से सटा हुआ रहता है, तो इसलिए उसको सब एरियल बोलते हैं। तो रनर, स्टोलन, ऑफसेट और सकर के बारे में हम इसमें बेटा पढ़ेंगे। ठीक है, इससे पहले आप ना इनके एग्जाम्पल्स मैं आपको याद कराता हूं, पहले आप एग्जाम्पल्स याद करो और उसके बाद जो है बच्चा पार्टी इसको हम एनसीईआरटी की लाइन बाय लाइन आपको एक्सप्लेन करेंगे। ओके, सबसे पहले बात करते हैं रनर का। तो देखो याद रखो, ऐसे याद मैं कराता हूं आपको बेटा इसका एग्जाम्पल्स। मान लो कि एक कोई बच्चा है, है ना, मोहन नाम का, वो क्या है, दौड़ रहा है। कहां दौड़ रहा है? ग्रास पे। एक ग्रास की लैंड है, है ना, घास है पूरा और उसमें जो है वो दौड़ रहा है। तो एक बच्चा है जो कहां दौड़ रहा है बेटा, ग्रास पे दौड़ रहा है, और साथ ही साथ उसके हाथ में जो है स्ट्रॉबेरी है जिसको खा रहा है। क्लियर? तो एक चाइल्ड है बेटा और वो क्या है, घास पे दौड़ रहा है स्ट्रॉबेरी खाते हुए। तो दौड़ रहा है, कहां दौड़ रहा है? घास पे, है ना, ग्रास पे, और क्या खाते हुए दौड़ रहा है? स्ट्रॉबेरी। तो ग्रास और स्ट्रॉबेरी बेटा रनर्स के एग्जाम्पल्स हैं।
क्लियर? ध्यान में रहेगा कि एक बच्चा था, कोई भी मान लो, आशीष ही मान लो, आशीष एक लड़का था जो दौड़ रहा था कहाँ, ग्रास पे खाते हुए स्ट्रॉबेरी। तो ग्रास और स्ट्रॉबेरी बेटा रनर्स के एग्जाम्पल हैं। बता मेरी बात क्लियर है इतनी कि एक बच्चा था आशीष जो दौड़ रहा था, कहाँ दौड़ रहा था बेटा, वो दौड़ रहा था ग्रास पे खाते हुए स्ट्रॉबेरी, यानी कि रनर में ग्रास और स्ट्रॉबेरी। उसके बाद बेटा जैसे दौड़ता है ना तो क्या देखता है कि बहुत अच्छा जो है स्मेल आ रहा है ना, प्यारा सा फूलों की खुशबू आ रही है। तो देखता है अरे यार कितना प्यारा स्मेल कहाँ से आ रहा है। तो देखता है कि यहाँ पे जो है जैस्मिन का पौधा है, प्लांट है, जैस्मिन का फ्लावर कितना अच्छा स्मेल करता है ना, जैस्मिन का है, मिंट की है, मिंट की खुशबू उसको आ रही थी। तो क्या करता है कि उन दोनों फूल को तोड़ लेता है अपने दोस्त के लिए कि आएँगे वापस घर पे तो हम अपने फ्रेंड को ये फूल देंगे कि वाह देखो कितना अच्छा स्मेल आ रहा है इसका, है ना। तो आशीष दौड़ रहा था, कहाँ दौड़ रहा था बेटा, ग्रास पे खाते हुए स्ट्रॉबेरी, और उसने क्या किया, बहुत अच्छा स्मेल आ रहा था किसका, मिंट और जैस्मिन का, तो उसको क्या किया बेटा, चुरा लिया, stolen mint and jasmine. Clear है मेरी बात? तो रनर में ग्रास और स्ट्रॉबेरी, स्टोलन में मिंट और जैस्मिन, माइंड में रहेगा रनर ग्रास और स्ट्रॉबेरी, स्टोलन मिंट और जैस्मिन। अब अगर हम बात करें बेटा ऑफसेट का, तो उसके एग्जांपल, तो पहले इन दोनों का एग्जांपल लिख लेते हैं, फिर हम ऑफसेट के एग्जांपल को देखेंगे, है ना। तो रनर में क्या क्या एग्जांपल याद कराया क्यूट से बच्चा पार्टी बताओ। रनर में ग्रास, ग्रास और स्ट्रॉबेरी, स्ट्रॉबेरी, रनर में ग्रास और स्ट्रॉबेरी, स्टोलन मिंट और जैस्मिन, ठीक है। अब देखो बेटा, ये जो आशीष था ना, जो ग्रास पे दौड़ रहा था खाते हुए स्ट्रॉबेरी, और चुरा लिया क्या, मिंट और जैस्मिन, स्टोलन मिंट और जैस्मिन, चुरा लिया मिंट और जैस्मिन। उसका एक दोस्त था बंगाली, है ना, बंगाल का रहने वाला था, बंगाली दोस्त था। तो वो जो है ना बहुत उदास था। वो जब फूल लेके आया, उसको फूल दिया तो बहुत ज्यादा सैड था। तो आशीष बोलता है अरे भाई तुम सैड क्यों इतना, क्या हो गया? तो क्या बोलता है कि अरे यार मैं क्या बताऊँ, मेरे ना घर के पास में एक तालाब था, उसमें बहुत अच्छे प्लांट थे, देखने में काफी खूबसूरत थे। मेरे पापा ना गुस्से में उस पूरे प्लांट्स को निकलवा के तालाब से और उसको जो है रोलर से पिसवा दिए, है ना, रोलर से उसको ग्राइंडिंग करवा दिए। तो बोलता क्या ऐसा क्यों किए भाई, ऐसा मतलब थोड़ा अजीब लगा उसको कि पूरे जो है प्लांट को तालाब से निकलवा के उसका जो अपना लोकल में लेवल पे पॉन्ड्स था उससे और उस पर रोलर चलवा देना कि क्या हो गया ऐसा, क्यों किए? तो बोलता है कि अरे भाई ऐसा है ना कि हम लोग के एक, मैंने एक प्लांट को जो है देखा अपने जो तालाब में, वो काफी ज्यादा फैला हुआ था, काफी खूबसूरत था। बट प्रॉब्लम क्या है ना कि वो जो है पानी से ऑक्सीजन को ड्रेन कर लेता है। तो ड्रेन करा तो इसके वजह से क्या हुई कि जितनी भी मछली थी हमारे तालाब में वो मछलियां मर गई, है ना। तो पापा इससे काफी ज्यादा गुस्से में आ गए और गुस्से में आके भले ही खूबसूरत लग रहा था लेकिन बोला इससे तो हमारी पूरी लॉस हो जाएगी, मछली का डेथ हो जाएगा। और उन्होंने क्या किया, उसको निकलवा के बाहर और रोलर से पिसवा दिया। समझ में आ रहा है? तो देखो अब इसी वजह से हम क्या है, अपसेट हैं। कौन बोलता है? आशीष का दोस्त जो बंगाली है सो। तो अपसेट से याद रखोगे ऑफसेट, अपसेट से क्या याद रखोगे ऑफसेट। उसका दोस्त अपसेट था, है ना, सैड था, अपसेट था, तो उससे क्या याद रखना बेटा, ऑफसेट। और उस क्यों ऑफसेट था? क्योंकि उसके पापा ने पिसवा दिया था, है ना। किसको पिसवा दिया था? एक प्लांट को जो उसके तालाब में था, और वो बहुत ही अच्छा देखने में काफी बढ़िया था, बट ड्रेनेज कर रहा था किसको, ऑक्सीजन को पानी से, और इसकी वजह से मछली का डेथ हो रहा था। तो बेटा उस प्लांट का नाम है जो है इकॉर्निया, या फिर इसको हम वाटर हाइसिंथ भी बोलते हैं, इकॉर्निया प्लांट, या उसी को हम वाटर हाइसिंथ भी बोलते हैं। बेटा इसको हम टेरर ऑफ बंगाल के नाम से भी जानते हैं। क्लास ट्वेल्थ में आप पढ़ोगे रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म ये चीज दिया हुआ है। इसको हम टेरर ऑफ बंगाल के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि बंगाल की जो मेन व्यवसाय थी बेटा वो क्या था, मछली, मछली पालन उनका मेन फार्मिंग है, है ना। मछली को सबसे ज्यादा वहां पे सेल भी किया जाता है और कमर्शियली भी है, प्लस में लोग खाना भी पसंद करते हैं, है ना। मछली चावल तो बंगाल की फेमस डिश भी है। तो बेटा इस प्लांट जो है ना बाहर से आया था फॉरेन कंट्री से, और बहुत फास्ट स्प्रेड किया वहां के लोकल लेवल पॉन्ड्स में, लेक में, और इसकी वजह से क्या हुई कि जो मछलियां थी वो मरने लगी इस पौधे के ज्यादा फैल जाने की वजह से। तो इसलिए इसका नाम टेरर ऑफ बंगाल भी पड़ा, है ना। तो बंगाली दोस्त के पापा जो है उसको निकलवा के पिसवा दिए। तो पिस्टिया और इकॉर्निया ये जो है ऑफसेट में याद रखोगे। क्या याद रखोगे बेटा? पिस्टिया और इकॉर्निया, है ना। पिस्टिया, पिस्टिया पीस दिए उसके पापा किसको? इकॉर्निया, पिस्टिया और इकॉर्निया। तो पिस्टिया और इकॉर्निया, इकॉर्निया को हम वाटर हाइसिंथ भी बोलते हैं, वाटर हाइसिंथ, है ना, या फिर वाटर हाइसिंथ भी बोलते हैं, या फिर बेटा इसको हम टेरर ऑफ बंगाल के नाम से भी जानते हैं, terror of, terror of Bengal, terror of Bengal के नाम से भी जानते हैं, पिस्टिया और इकॉर्निया, और इसको वाटर हाइसिंथ या टेरर ऑफ बंगाल के भी नाम से जानते हैं। क्लियर है इतनी बातें? अब देखो सकर, सकर में क्या है, तो बच्चा पार्टी ध्यान देना, यहां ध्यान दो, अगर हम बात करें सकर का, तो जब आशीष अपने घर पे आया, तो जब घर पे आता है तो क्या देखता है यार, नीट का एस्पिरेंट था आपके जैसा, देखता है फिजिक्स केमिस्ट्री और बायो की बुक रखी हुई है, है ना। तो पता है कि यार ये तो मेरा दिमाग को शक कर रखा है। क्या दिमाग को शक कर रखा है? फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी, क्योंकि नीट का एस्पिरेंट था। तो इतना बढ़िया वो ग्रास पे दौड़ता हुआ आ रहा था, है ना, स्ट्रॉबेरी खाते हुए, और चुरा भी लिया था मिंट जैस्मिन। तो एक तो उसकी दोस्त ऑफसेट था, है ना, ऑफसेट को। और इसके बाद जब घर आता है अपना तो क्या देखता है, फिजिक्स केमिस्ट्री और बायो का बुक टेबल पर रखा हुआ। तो बोलता है यार इसने तो मेरी दिमाग सक कर रखी है। किसने? फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी ने। तो उससे याद रखोगे बेटा पाइनएप्पल, क्रिजेंथमम और बनाना। पाइनएप्पल, क्रिजेंथमम, पीसीबी, यानी फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी से क्या याद रखोगे बेटा? पाइनएप्पल, क्रिजेंथमम और बनाना। एक इसके एग्जाम्पल है बेटा, एक एग्जाम्पल है आपका, अ, शक्कर का। तो याद रखो सबसे पहले रनर, रनर में ग्रास और स्ट्रॉबेरी, फिर ऑफसेट, अ, रनर के बाद स्टोलन, स्टोलन में मिंट और जैस्मिन, फिर ऑफसेट में, ऑफसेट में क्या याद रखोगे, पिस्टिया और इकॉर्निया, और सकर में पाइनएप्पल, क्रिजेंथमम और बनाना। तो बताओ इतनी बातें क्लियर है? इतनी बातें क्लियर है? तो क्या क्या याद रखोगे? रनर में ग्रास और स्ट्रॉबेरी, ठीक है, उसके बाद स्टोलन, मिंट, जैस्मिन, फिर ऑफसेट पिस्टिया और इकॉर्निया, और सकर पाइनएप्पल, क्रिजेंथमम और बनाना। अब बेटा हम इस बार ना इसको हम थोड़ा सा एनसीईआरटी से पढ़ लेते हैं। देखो एनसीईआरटी क्या लिखती है, ध्यान देना, एनसीईआरटी को ध्यान दो, क्या लिखता है एनसीईआरटी। बच्चा पार्टी यहां पे लिखता है underground stem of some plant, कुछ पौधे का जो अंडरग्राउंड स्टेम होता है जैसे ग्रास एंड स्ट्रॉबेरी, कुछ पौधों का जो अंडरग्राउंड स्टेम होता है जैसे कि ग्रास यानी कि घास, स्ट्रॉबेरी, स्प्रेड न्यू नीस, वो नया नीस को स्प्रेड आउट करते हैं। और इसके से वजह से क्या होता है, व्हेन ओल्डर पार्ट डाई, जब पुराने पार्ट्स मर जाते हैं, डाई हो जाते हैं, सूख जाते हैं सेल, तो न्यू प्लांट्स आर फॉर्म। नहीं देखते हो कि ग्रास जो है बेटा सूख जाती है, फिर जब बारिश होती है फिर से नया ग्रास निकल जाता है, किसके वजह से? तो उसमें बहुत सारे ग्रासेस में क्या फॉर्म होते हैं, नीस फॉर्म होते हैं, और वो नीस जो है नया प्लांट को फिर से बना देता है। उसी तरीके से तो इसको हम क्या बोलते हैं, रनर। इसको हम क्या बोलते हैं, रनर। क्या बोलते हैं, runner, R U double N E, runner, है ना। अब आगे देखो बेटा, ध्यान दो, in plant like mint and jasmine, stolon किया था mint and jasmine, a slender lateral branch arises from the base of main axis. Main axis जो उसका मेन बेस है, है ना, स्टेम का जो मेन बेस है, उसके मेन एक्सिस से क्या निकलता है, लेटरल ब्रांचेज निकलते हैं, ऐसे ब्रांचेज निकलते हैं, है ना, मेन एक्सिस से ऐसे ब्रांचेज निकलते हैं base of the main axis से, और कुछ दूर तक हवा में ग्रो करता है, पहले तो कुछ थोड़ा सा हाइट तक एयर में ग्रो करता है, और उसके बाद बेटा उसकी जो आर्च है, उसकी जो, अ, ब्रांचेज है वो नीचे जमीन को टच कर जाते हैं इस तरीके से, है ना। फिर यहाँ पे ऐसे फॉर्म हो जाएगा, ऐसे इस टाइप से, क्लियर है। तो इसको हम क्या बोलते हैं बेटा, स्टोलन, इस तरह के कंडीशन को क्या बोलते हैं? स्टोलन। क्लियर है? जिसको किसमें देखने को मिलता है? मिंट और जैस्मिन में देखने को मिलता है। ठीक, अब देखो ध्यान दो आगे, lateral branches with short internode and each node bearing a rosette of leaf and tuft of root. कुछ में क्या होता है बेटा कि जो इंटरनोड होती है स्टेम में वो काफी ज्यादा शॉर्ट होता है, ऐसे शॉर्ट इंटरनोड होता है इतने दूरी दूरी पे, और जो इंटर, अ, शॉर्ट इंटरनोड है, इंटरनोड काफी छोटा है और हर नोड पे क्या होती है, रोसेट ऑफ लीफ, यानी ऐसे बहुत सारे पत्ते होते हैं एंड नीचे में क्या होती है, रूट होती है। तो rosette of leaf and tuft of root जो है, इस तरह के कंडीशन देखने को किसमें मिलता है, तो इस तरह का कंडीशन देखने को मिलता है पिस्टिया और इकॉर्निया में, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, ऑफसेट भी बोलते हैं। In banana, pineapple and chrysanthemum, banana pineapple में और क्रिजेंथेमम में lateral branch originate from the basal and underground portion of main stem. जो मेन स्टेम है उसका मेन ब्रांच है, मेन स्टेम है, उसके जो अंडरग्राउंड पोर्शन से क्या होती है, लेटरल ब्रांचेस निकलता है। और फिर नहीं देखते हो केला में देखते होगे, बनाना के प्लांट में देखते होगे, एक प्लांट लगाते हो उसके बगल में फिर नया ग्रो हो जाता है, फिर उसके बगल में ग्रो हो जाता है। तो क्या होता है, उसके बेस से ऐसे स्टेम निकलता है लेटरल ब्रांच के फॉर्म में और फिर वो वर्टिकली अपवर्ड होके और नया प्लांट बना लेता है। तो ये इसी को हम क्या बोलते हैं, अ, जो है हम सकर बोलते हैं। The lateral branch originated from the basal and underground portion of the main stem grow horizontally beneath the soil and then come out obliquely upward and give rise to the leafy shoot. तो होपफुली हमको लगता है कि ये चीजें आपको एनसीईआरटी से भी क्लियर हो गई होगी। अब हम देखते हैं बेटा कुछ इसमें फिगर्स, ध्यान से देखो। अगर हम रनर की बात करें बेटा तो देखो ग्रास और स्ट्रॉबेरी ऐसा होता है ना, छोटे छोटे नीचे से इसमें निकल जाता है, अब ये नीचे की वजह से ही नया ग्रो कर लेता है रनर। स्टोलन देखो अभी तुरंत पता है यहाँ पे क्या हो रही है, मेन स्टेम से एक ऐसे ब्रांचेस निकल रहा है, कुछ देर हवा में जा रहा है, फिर जमीन को टच कर रहा है, फिर ऐसे निकल रहा है, इस तरह से बहुत ही लंबा प्लांट का सर्कल बन जाता है, है ना। और, अ, स्टोलन मिंट जैस्मिन ऑफसेट में देखो रोसेट ऑफ लीफ है, बहुत सारा पत्ता एक जगह पे है और नीचे में रूट निकला हुआ है, है ना, rosette of leaf and tuft of root बोलते हैं इसको। और इसकी जो इंटरनोड है वो काफी शॉर्ट है, जैसे पिस्टिया और इकॉर्निया में। अब अगर हम बात करें बेटा और जैसे राइजोम, राइजोम शेप किसका था, जिंजर का, है ना, टर्मेरिक का, तो देखो राइजोम शेप है। कॉम शेप, कॉम शेप किसका है, कोलोकेसिया का कॉम शेप है। अगर हम बात करें बेटा उसी तरह से पोटैटो का तो ट्यूबर शेप है। और जो ओनियन और गार्लिक होता है बच्चा पार्टी ध्यान दो, ओनियन और गार्लिक, तो ओनियन में क्या होता है कि होती तो लीफी सूट है, उसको हम खाते हैं ओनियन को गार्लिक को, लेकिन उसकी जो स्टेम है वो काफी ज्यादा कंडेंस होता है। स्टेम क्या होता है, काफी ज्यादा कंडेंस, किसमें, ओनियन और गार्लिक में। तो इस तरह के स्टेम को हम बल्ब बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बल्ब। तो बल्ब में याद रखना है ओनियन और गार्लिक, है ना, बल्ब में क्या याद रखना है, ओनियन और गार्लिक सेप, ठीक है। अब देखो इतनी बातें अगर क्लियर है बच्चा पार्टी ध्यान दो, देखो यहाँ पे रनर ग्रास दिख रहा, स्टोलन क्या हो रही है, बेस से ऐसे निकल रहा है मेन ब्रांच और थोड़ा सा ऊपर जा रही है, फिर डाउनवर्ड हो जा रही है, इस तरह का स्टोलन बोलते हैं। मिंट और जैस्मिन में देखने को मिलता है, है ना। इसी तरह से सकर है, ऐसे, अ, अंडरग्राउंड में ग्रो किया फिर वर्टिकली अपवर्ड निकल गई। और एक क्या है, rosette of leaf and tuft of root, pistia and eichhornia. ठीक है, चलो तो इतनी बातें आपको बेटा क्लियर हो गया होगा। अब हम आते हैं, तो हम एक एक करके क्या देख लिए हमने बेटा, देखा सबसे पहले अंडरग्राउंड स्टेम की बात की जिसमें स्टोरेज ऑफ फूड का काम कर रहा था, पोटैटो, जिंजर, टर्मरिक, जमीनकन कोलर, कैसिया, उसके शेप की बात की। उसके बाद हमने सब एरियल मॉडिफिकेशन देखा जिसमें हम रनर का बात की, ग्रास और strawberry, stolon, mint, jasmine, offset में पिस्टिया और इकॉर्निया, सकर में पाइनएप्पल, क्रिजेंथेमम और बनाना। इसको ट्रिक भी देखा कि कैसे हमें याद करनी है। अब हम बात करेंगे बेटा एरियल मॉडिफिकेशन की। अगर आप बच्चा पार्टी एरियल मॉडिफिकेशन की बात करोगे कि कैसे जो है वो एरियल जो स्टेम है उसमें क्या-क्या मॉडिफिकेशन देखने को मिलता है, तो उसमें बेटा हम अलग-अलग टाइप के मॉडिफिकेशन देखेंगे। जैसे देखो aerial modification, aerial modification of stem. तो सबसे पहले जो हम बात करेंगे बेटा वो बात करेंगे थॉर्न का। थॉर्न, थॉर्न मतलब क्या होता है, कांटा। क्या होता है बेटा कि जो एक्सिलरी बड है, एक्सिलरी बड क्या होता है बताया था, है ना, लीफ और स्टेम के बीच में जो एंगल बनता है एक्सिल बोलते हैं, वहां पे जो बड प्रेजेंट होता है उसको बोलते हैं एक्सिलरी बड। तो जो एक्सिलरी बड है बेटा वो क्या होती है, पॉइंटेड होती है, वुडी होता है, है ना, और एक्सिलरी बड मॉडिफाई करके पॉइंटेड वुडी थॉर्न का फॉर्म ले लेता है, कांटे का फॉर्म ले लेता है। क्लियर है। तो वो जो है थॉर्न किसकी मॉडिफिकेशन हो गई, स्टेम की मॉडिफिकेशन हो गई। कहां से थॉर्न कहां से बनता है, कौन बनाता है थॉर्न को, तो एक्सिलरी बड, ये माइंड में रखना है ना। एक्सिलरी बड ही मॉडिफाई करके पॉइंटेड वुडी पार्ट में कन्वर्ट हो जाता है, जिसको हम कांटा बोलते हैं, थॉर्न बोलते हैं। इतनी बातें क्लियर है। ये देखने को मिलता है बेटा अब, अ, साइट्रस में और बॉगेनविलिया, एनसीईआरटी में दिया हुआ है साइट्रस, हम एग्जांपल्स आपको दिखाई देते हैं, है ना, फिगर ही दिखा देते हैं। साइट्रस और बॉगेनविलिया में आपका थॉर्न देखने को मिलता है, है ना। अब अगर हम बात करें बेटा थॉर्न का क्या काम है, तो एक तो ये ट्रांसपीरेशन को कम करता है। जैसे मान लो कि जो डिजर्ट प्लांट है, डिजर्ट प्लांट मतलब जो मरुस्थल में रहती है, सैंड एरिया में ज्यादा रहता है, जहां पानी की स्कैरसिटी है, तो इसमें बहुत सारे कांटे निकल जाते हैं। वो कांटे की वजह से क्या होता है कि वाटर का लॉस कम होता है, है ना, लीफ फॉल डाउन कर जाता है और कांटा बन जाती है, तो उससे वाटर का लॉस कम होगा और वो सर्वाइव कर पाएगा हार्श एनवायरमेंट में, है ना। तो morphology बेटा एडेप्टेशन में भी मदद करता है। थॉर्न, इसके बाद अगर हम और मॉडिफिकेशन देखें तो दूसरा जो मॉडिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा वो मिलेगा बेटा टेंड्रिल का। किसको देखने को मिलेगा? टेंड्रिल। कभी-कभी क्या होता है कि जैसे आप गोड्स फैमिली के जो भी प्लांट देखते हो, जैसे ककम्बर, वाटरमेलन, पंपकिन देख लो, लौकी का पौधा है ना, तो आप क्या देखते हो कि उसमें जो है ऐसे थॉर्न निकल जाता है, सॉरी उसमें जो है टेंड्रिल ऐसे ऐसे निकल जाता है, और ये टेंड्रिल क्या करता है बेटा, उसको सपोर्ट में मदद करता है, क्लाइंबिंग में मदद करता है। जैसे मान लो कि तुम लौकी का प्लांट नीचे लगाओगे और एक सपोर्ट दे दोगे, कोई भी वुडन मान लो स्टिक ही तुम लगा दो, तो उसको वुडन को स्टिक को पकड़ के वो जो है क्लाइंब करता है, आपके छत पे भी चला जाएगा, है ना, by the help of tendril. तो टेंड्रिल किसमें मदद करता है? सपोर्ट में। थॉर्न किसमें मदद करता है? प्रोटेक्शन में, है ना, help in, help in protection. कांटा इसको बचाता है ग्रेजिंग हार्बीवोर्स से भी। घास अगर कांटे रहेंगे तो उसको जो ग्रेजिंग हार्बीवोर्स हैं, जैसे कैटल जो भी है, चाहे काऊ हो, बफेलो हो, है ना, तो उसको चबा नहीं पाएगा, डियर खा नहीं पाएगा कांटा की वजह से, तो प्रोटेक्शन में भी मदद करता है। टेंड्रिल किसमें मदद करता है बेटा? सपोर्ट में मदद करता है ना, किसमें मदद करता है? सपोर्ट में मदद करता है। तो हेल्प इन प्रोटेक्शन कौन? थॉर्न, टेंड्रिल, ठीक है। तो ये माइंड में रखोगे। इसका हम ना आपको दिखाते हैं। और टेंड्रिल किसमें देखने को मिलता है? गॉड्स फैमिली में देखने को मिलेगा। गॉड्स फैमिली, गॉड्स फैमिली में क्या क्या आता है? पंपकिन आता है, वाटरमेलन आता है, कुकम्बर आता है, खीरा, लौकी, है ना, तरबूज वगैरह आता है। सिर्फ ग्रेपवाइंस, ग्रेपवाइंस भी टेंड्रिल देखने को मिलता है, ग्रेपवाइंस में भी। तो ये सब चीजें माइंड में रखोगे, है ना। टेंड्रिल गोड्स फैमिली में, ग्रेपवाइंस में, ग्रेपवाइंस, तो इसमें देखने को मिलता है। अब अगर हम और बात करें बेटा, तो सबसे पहले आपको हम थॉर्न और टेंड्रिल का फिगर दिखाते हैं। देखो देखो ध्यान दो बच्चा पार्टी, मैंने फिगर ली थी, कहां गया, हम्म, देखो एक सेकेंड, देखो यहां देखो, हाँ ये देखो बेटा ध्यान दो, एनसीईआरटी की आपकी बुक है, ये दिख रहा टेंड्रिल, इसको हम बोलते हैं टेंड्रिल, है ना। यहाँ पे इसको सपोर्ट में मदद करता है। क्या करता है कि कोई भी पार्ट्स को, सपोर्टिव पार्ट को क्वाइल कर लेता है, और क्वाइल करके पौधा उसके ऊपर चढ़ते चला जाता है, क्लाइंबिंग करते चला जाता है ना, तो क्लाइंबिंग में मदद करता है, सपोर्ट में मदद करता है। ये देखो यहाँ पे स्टेम की जो एक्सिलरी बड है मॉडिफाई करके पॉइंटेड क्या बना लिया, थॉर्न, है ना। तो ये चीज आपको माइंड में रखना है। अब क्या होती है बच्चा पार्टी कि, एक सेकेंड बेटा, हम लोग की बोर्ड कहाँ गई, हम्म, ठीक है, तो थॉर्न में साइट्रस और बॉगनविलिया एनसीईआरटी में एग्जांपल दिया हुआ है, आपको याद रखना है। टेंडल में गॉड्स फैमिली और ग्रेप वाइन्स। गॉड्स फैमिली में क्या क्या आएगा? पंपकिन आएगा, वाटरमेलन आएगा, ककम्बर आएगा। कुछ कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिनमें सब एरियल स्टेम की तरह एरियल स्टेम क्या करता है, मॉडिफाई करता है और मॉडिफाई करके फोटोसिंथेसिस का काम करता है। फिर से मेरी बात को सुनो, मैं क्या बोल रहा हूं। किसी किसी प्लांट में क्या होती है कि जो स्टेम है वो फोटो फोटोसिंथेसिस का मेन काम किसका है? लीफ का है, पत्तों का है। बट किसी किसी प्लांट में हम क्या देखते हैं प्यारे बच्चा पार्टी कि जो स्टेम है ना वही मॉडिफाई कर जाता है और मॉडिफाई करके क्या करता है, फोटोसिंथेसिस का काम को करता है। तो अगर स्टेम बेटा मॉडिफाई करके क्या करने लगे, फोटोसिंथेसिस, तो ये भी एक टाइप का बहुत स्पेशल टाइप का मॉडिफिकेशन हो गया है ना। फोटोसिंथेसिस का काम करने लगता है कौन? स्टेम खुद को मॉडिफाई करके फोटोसिंथेसिस का काम करता है। जैसे अगर हम एग्जांपल्स की बात करें तो ओपंसिया, ओपंसिया, यूफॉर्बिया, यूफॉर्बिया, ये एग्जांपल आपको एनसीईआरटी में ऑलरेडी गिवन है। ये बेटा क्या काम करती है? फोटोसिंथेसिस का काम करता है। तीन टर्म आपको ध्यान में रखना है प्यारे बच्चा पार्टी। एक क्लैडोड, क्लैडोड, दूसरा फाइलोक्लैडोड है ना, फाइलो क्लैडोड, क्लैडोड, फाइलोक्लैडोड और फाइलोड। एक टर्म है, इसको आपको ध्यान में रखना है। क्या होता है बेटा, अगर पूरा का पूरा स्टेम, पूरा का पूरा स्टेम मॉडिफाई कर जाए और मॉडिफाई करके फोटोसिंथेसिस करने लगे, लीफ उसकी फॉल डाउन हो जाए, लीफ जो है ना वो गिर जाएगा, काट या तो कांटों में कन्वर्ट हो जाएगा, लीफ स्पाइन में कन्वर्ट हो जाएगा, और जो स्टेम है मेन स्टेम में पूरी तरह से क्या करने लगेगा, फोटोसिंथेसिस का काम करने लगेगा पूरा का पूरा स्टेम ही। तो हम उस कंडीशन को बोलते हैं phyllocladode. When whole stem modify into stem modify modified to perform perform photosynthesis. Clado word जहां भी लगा ना, क्लैड और स्टेम से रिलेटेड है, फोटोसिंथेसिस। अब क्या होता है बच्चा पार्टी, अगर पूरा का पूरा स्टेम नहीं बल्कि कुछ इंटरनोड है ना, दो से तीन इंटरनोड, टू और थ्री इंटरनोड जो है वो मॉडिफाई करके फोटोसिंथेसिस करे, तो ऐसे कंडीशन को हम क्लैडो, क्लैडोड बोलते हैं। फाइलोक्लैडोड माने पूरा स्टेम ही मॉडिफाई करके फोटोसिंथेसिस, और क्लैडोड का मतलब दो या तीन इंटरनोड जो है वो मॉडिफाई करके अगर फोटोसिंथेसिस करे तो उसको हम क्लैडोड बोलते हैं ना। तो two to three internode, internode modify, modify to perform परफॉर्म फोटोसिंथेसिस, इसको हम क्या बोलते हैं, इस कंडीशन को बेटा हम क्लेडोड बोलते हैं। फाइलोड क्या होता है? फाइलोड एक अलग चीज है बेटा, लीफ में हम पढ़ेंगे, है ना। क्या कि अगर लीफ का पेटियोल, लीफ का पेटियोल, देखो लीफ में ना तीन पोर्शन होता है, एक तो होता है लैमिना, ये जो फ्लैटेंड पार्ट होता है इसको बोलते हैं लीफ का लैमिना, और ये मान लो स्टेम है जहां से लीफ जुड़ा हुआ है, जहां पे जुड़ा रहता है उसको बोलते हैं लीफ बेस, और इसको बोलते हैं पेटियोल। क्या बोलते हैं? पेटियोल। तो अगर बेटा पेटियोल जो है ना वो मॉडिफाई कर जाए, लीफ बेस तो फॉल डाउन कर जाए, और पेटियोल जो है वो मॉडिफाई करके क्या करने लगे, फोटोसिंथेसिस, तो इस कंडीशन को बोलते हैं फाइलोड। फाइलोड मतलब लीफ की मॉडिफिकेशन फॉर फोटोसिंथेसिस, है ना। ये देखने को मिलता है ऑस्ट्रेलियन एकेसिया, एक प्लांट है Australian acacia, Australian, Australian acacia, है ना, एकासिया, ऑस्ट्रेलियन एकेसिया एक प्लांट है जिसमें कि जो है ये देखने को मिलता है क्या कि उसकी जो पेटियोल है वो मॉडिफाई कर गई, मॉडिफाई करके फोटोसिंथेसिस के फंक्शन को परफॉर्म करने लगा। हालांकि हम जो है फाइलोड के बारे में कहां पढ़ेंगे, लीफ में पढ़ेंगे, इसका पार्ट हमारा नहीं है, है ना, तो हम लीफ में इसको अच्छे से देखेंगे। बस यहां पे जुड़ा हुआ टर्म था इसलिए मैंने आपको बता दिया। तो क्या माइंड में रखना है, क्लेडोड, फाइलोक्लेडोड और फाइलोड। अगर पूरा का पूरा स्टेम मॉडिफाई करके फोटोसिंथेसिस करने लगे तो फाइलोक्लेडोड, अगर सिर्फ कुछ दो या तीन इंटरनोड मॉडिफाई करके फोटोसिंथेसिस करे क्लेडोड, और अगर लीफ का पेटियोल अगर मॉडिफाई करके बेटा फोटोसिंथेसिस करे तो फाइलोड। प्यारे बच्चा पार्टी, आज ये पूरी जर्नी में हमने स्टेम को अच्छे से कवर कर लिया है ना। अब अगला जो पार्ट आएगा हमारा उसमें हम लीफ इन्फ्लोरेसेंस को अच्छे से देखेंगे, लीफ के स्ट्रक्चर्स की बात करेंगे, उसकी मॉडिफिकेशंस की बात करेंगे, है ना। तो thank you हमारे साथ बने रहने के लिए, और आप इसी तरीके से जुड़े रहिए। Inventors के चैनल्स को बेटा लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर कीजिए, है ना, और उन बच्चों तक पहुंचाइए जिनको इनकी रिक्वायरमेंट है, है ना। तो मिलते हैं अगले पार्ट्स में। Thank you so much, thank you बेटा।